Hello everyone, I am Priyanka Gaur. Welcome back to my channel Learning with Pace. तो आज का हमारा टॉपिक है मॉर्फोलॉजी। मॉर्फोलॉजी। अब देखो, मॉर्फोलॉजी को हम लोग पहले तो डिवाइड करते हैं, वर्ड को डिवाइड करके पढ़ते हैं। तो ये दो वर्ड से मिलकर बना है, मॉर्फ एंड लॉजी। तो लॉजी क्या है? ये एक रूट वर्ड है, ओके, और इसका मीनिंग होता है स्टडी ऑफ समथिंग। ठीक है, किसी भी चीज़ की स्टडी करना। जैसे कि हम जियोलॉजी पढ़ते हैं तो उसमें भी लास्ट में लॉजी लगता है, बायोलॉजी में लास्ट में लॉजी लगता है। सो लॉजी का मतलब एक ही है, स्टडी ऑफ समथिंग। मॉर्फ का मतलब है शेप, स्ट्रक्चर या फिर form. So that means morphology का मतलब क्या हुआ कि शेप की स्टडी, स्ट्रक्चर की स्टडी, फॉर्म की स्टडी। और हम मॉर्फोलॉजी किस में पढ़ रहे हैं? हम मॉर्फोलॉजी लैंग्वेज में पढ़ रहे हैं, ठीक है। हम मॉर्फोलॉजी किस में पढ़ रहे हैं? English Pedagogy में। It is a language, right. तो लैंग्वेज में जब हम मॉर्फोलॉजी को पढ़ते हैं तो इसका मतलब क्या होता है कि मॉर्फोलॉजी का मतलब है जो सेंटेंसेस हम यूज करते हैं किसी भी लैंग्वेज में, चाहे वो हिंदी हो, फ्रेंच हो, स्पेनिश हो, इंग्लिश हो, कोई भी हो। सो हम यहाँ पर पर्टिकुलर लैंग्वेज की बात नहीं कर रहे। सो, कोई भी लैंग्वेजेस जब हम बोलते हैं तो हर लैंग्वेजेस में हम सेंटेंसेस यूज करते हैं। तो जिन सेंटेंसेस का यूज हम करते हैं उन सेंटेंसेस के फॉर्म क्या है, क्या शेप है, क्या स्ट्रक्चर है, उनकी स्टडी मॉर्फोलॉजी में की जाती है। अगर मैं इसको बिल्कुल बेसिक सी और लेमन लैंग्वेज में समझाऊं, सो मॉर्फोलॉजी की स्टडी क्या कहती है कि जो सेंटेंस है वो पास्ट में है कि फ्यूचर में है कि प्रेजेंट में है, इस चीज़ की स्टडी की जाती है मॉर्फोलॉजी के द्वारा, राइट। अब जैसे कि एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कि dogs walked, right, dogs walked, एक और ले लेते हैं रन्स। अब मॉर्फोलॉजी का मतलब क्या है कि सेंटेंसेस या जो वर्ड हैं उनके स्ट्रक्चर को बताना। तो अब देखो डॉग्स में आप ये देख रहे हो लास्ट में क्या लगा है, एक इन्फ्लेक्शन लगा है, मैं इन्फ्लेक्शन की स्पेलिंग लिख देती हूँ, इन्फ्लेक्शन, ठीक है, ये इन्फ्लेक्शन होता है, इन्फ्लेक्शन हमेशा Suffix होते हैं। तो ये लास्ट में एस लगा है डॉग्स में, तो यहाँ पर एस लगा है, किसके साथ लगा है देखो, डॉग प्लस एस, तब जाकर हुआ है डॉग्स। तो इससे हमें क्या समझ में आया है कि मॉर्फोलॉजी किस चीज की स्टडी करता है, कि किस तरीके से सिंगुलर वर्ड को प्लूरल बनाया गया है। सो ये जो स्टडी है यही मॉर्फोलॉजी कहलाता है, राइट। उसी तरीके से नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं, वॉक्ड। ओके, इस वर्ड को भी तोड़ो, वॉक प्लस ईडी। ओके, अब मॉर्फोलॉजी जैसा कि मैंने बताया, इसका साफ-साफ सीधा-सीधा मतलब ये है किसी भी सेंटेंस या वर्ड के शेप या स्ट्रक्चर की स्टडी ही मॉर्फोलॉजी कहलाता है। और यहाँ पर इस चीज को स्टार लगा लेना, क्यों? क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, इसकी डेफिनेशन आती है ज्यादातर मॉर्फोलॉजी की, राइट। अब देखो जैसे कि यहाँ पर लगा है ईडी, ईडी लगकर बन गया वॉक्ड। अब हमें पता है यहाँ पर बात की गई है पास्ट की, तो वॉक्ड लग गया तो यहाँ पर पास्ट की बात की गई है, तो हमें पता लग गया ना कि वर्ड जो है वो पास्ट में कहा गया, that means past की बात की गई है। सो यही स्टडी मॉर्फोलॉजी करता है। नेक्स्ट है, देखो यहाँ पर लिखा है रन्स, इसको भी तोड़ो जरा, रन प्लस एस। ओके, अब रन्स है तो हमें यहाँ से एक चीज पता चल रही है कि रन्स अगर लगा है, रन्स अगर लगा है तो पक्का इससे पहले सिंगुलर ही सिंगुलर होगा, है ना, जैसे कि ही या शी, तभी तो रन्स आया है, क्योंकि रन्स वी, दे, यू इनके साथ नहीं लगता, सिंगुलर के साथ एस लगता है, ठीक है। तो ही और शी के साथ रन्स लगा होगा, तो रन्स अगर आया है तो हमें पता चल जाएगा कि यहाँ पर इससे पहले कुछ सिंगुलर है, राइट, सिंगुलर प्रोनाउन लगा हुआ है। सो इससे हम क्या समझ रहे हैं कि मॉर्फोलॉजी जो है ना वो हर एक वर्ड की, और जब हम इन वर्ड को सेंटेंसेस में पुट करते हैं तो हर एक सेंटेंसेस के फॉर्म एंड स्ट्रक्चर बताता है कि जो ये फॉर्म, लाइक जो ये सेंटेंस है इसकी कौन सी फॉर्म है, पास्ट में है, प्रेजेंट में है, इसके साथ सिंगुलर है कि प्लूरल है। समझ में आ गई बात? सो ये सारी स्टडी किस में की जाती है, मॉर्फोलॉजी में की जाती है। इसी के अलावा मॉर्फोलॉजी एक सिस्टमैटिक स्टडी है मॉर्फीम्स की, ठीक है। Morphology is the systematic स्टडी ऑफ मॉर्फीम्स। अब इसको लिख लेना लाइन को, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं और आपसे ये पूछ लिया जाएगा, एमसीक्यूज वगैरह में कहीं लिखा होगा। अब Morpheme क्या होते हैं? हालाँकि Morpheme एक बहुत ही बड़ा टॉपिक है, बड़ा इन द सेंस इसको मैं सेपरेट वीडियो में कराऊँगी। अगर मैं यहाँ Morpheme करा दूँगी आप पक्का कंफ्यूज हो जाओगे। सो Next Video मैं Morpheme की ही बनाऊँगी और Next Video में आपको Morpheme कंप्लीट समझ आएगा तो आपको पूरा मॉर्फोलॉजी भी समझ में आ जाएगा। सो Morpheme की सिस्टमैटिक स्टडी है मॉर्फोलॉजी, राइट। अब Morpheme का थोड़ा सा पार्ट मैं यहाँ पर बता देती हूँ कि Morpheme होते क्या हैं। देखो Morpheme जो होते हैं ना, इनका अपना मीनिंग होता है, ठीक है। Morpheme स्मॉलेस्ट यूनिट होते हैं लैंग्वेज के, ठीक है, या वर्ड्स के कह लो। सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट लैंग्वेज के कौन होते हैं? Morpheme. और इसको भी अगर मैं बिल्कुल लेमन लैंग्वेज में समझाऊं तो Morpheme वो हैं जिनसे छोटा शब्द कोई बन ही नहीं सकता। सबसे छोटे से छोटे जो शब्द होते हैं ना, वही Morpheme होते हैं। Morpheme से छोटा शब्द कोई होगा ही नहीं। जैसे कि मैट, कैट, कट, इनसे छोटा वर्ड होगा ही नहीं। तोड़ के देखो, अगर तोड़ोगे तो एम ए टी बनेगा या फिर एम ए यहाँ पर टी आ जाएगा। इसको भी तोड़ के देखो, सी ए टी, या फिर इसको दूसरा डेरिवेशन करो सी ए टी, ऐसे ही सी यू टी या फिर सी यू टी। अब बताओ किसका कहाँ मीनिंग बना? सारे सारे जो रिमाइंडर हैं वो सारे के सारे रिमाइंडर क्या हैं? मीनिंगलेस हैं। दैट मीन्स कि Morpheme वो वर्ड होते हैं जो सबसे स्मॉलेस्ट होते हैं बट इनका अपना मीनिंग होता है, ठीक है। Morpheme से छोटा वर्ड कोई होता ही नहीं है। अगर उसे छोटा वर्ड बनाने की कोशिश करोगे तो जो डेरिवेशन या जो वो रिमाइंडर निकलेंगे वो सारे के सारे मीनिंगलेस निकलेंगे, जिसका कोई अर्थ ही नहीं है। और Morpheme हमेशा छोटे बच्चों को सिखाई जाते हैं, क्योंकि देखो छोटे बच्चों को पहले अल्फ़ाबेट कराए जाते हैं, फोनेटिक साउंड कराई जाती हैं, फिर उनको ना वर्ड्स को सॉरी वर्ड्स नहीं, अल्फ़ाबेट को जोड़ना सिखाया जाता है, जैसे कि मैट, कैट, हैट, ऐसे करके चीज़ें सिखाई जाती हैं। सो वो जो बच्चों को सिखाई जाती है ना वो Morpheme ही होती हैं, राइट। और वो ही स्मॉलेस्ट यूनिट होती है किसी भी लैंग्वेज या वर्ड की, उनसे छोटा वर्ड नहीं होता। और Morpheme दो टाइप के होते हैं, Free morpheme and bound morpheme. Free morpheme वो होते हैं जो किसी पर डिपेंड नहीं होते, बाउंड Morpheme वो होते हैं जो डिपेंड होते हैं Free Morpheme पे। हालांकि इसके बारे में हम बात Next Video में करेंगे, क्योंकि इस टॉपिक को, Morpheme को करना बहुत जरूरी है। ठीक है, तो आज आपने क्या सीखा कि मॉर्फोलॉजी ऑल एंड ऑल ये बताता है कि सेंटेंस किस फॉर्म, किस स्ट्रक्चर में है, एंड Morpheme की सिस्टमेटिक स्टडी ही मॉर्फोलॉजी है। और Morpheme क्या है? ये किसी भी लैंग्वेज या वर्ड की सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है, मतलब सबसे स्मॉलेस्ट वर्ड जिसके बाद में टुकड़े नहीं हो सकते, अपने आप में वो मीनिंगफुल होते हैं बट सबसे स्मॉलेस्ट होते हैं, और इन्हीं सब की सिस्टमेटिक स्टडी मॉर्फोलॉजी कहलाता है। ठीक है, तो नेक्स्ट टॉपिक जो होगा वो मॉर्फीम्स के बारे में होगा। आपको ये English Pedagogy की जो सीरीज़ है ये कैसी लग रही है मुझे बताइएगा ज़रूर, और इसके मैं एमसीक्यूज़ भी, अ, फटाफट से बना दूंगी और फिर बाद में हम लाइव वीडियो में इसको डिस्कस करेंगे इन सभी चीज़ों को। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको एक थम्स अप जरूर दे देना, क्योंकि यूट्यूब का क्या है ना कि अपना एक एल्गोरिदम हो रखा है अभी नया, like this algorithm is all over the place. अगर आप थम्स अप करते हो तो यूट्यूब रेकमेंड करता है वीडियोज़ को, तो प्लीज़ थोड़ा सा मुझे सपोर्ट कीजिए। और अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लगी होगी तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, तो इससे मुझे भी मोटिवेशन मिलता है आगे वीडियोज़ बनाने के लिए। चलिए मिलते हैं Next Video में। इसी के साथ साथ मेरे साथ टेलीग्राम, Instagram, इन दोनों पर जुड़ना बिल्कुल मत भूलना। This side Priyanka Gaur, I wish you all the best, keep learning, thank you so much for watching this video.